नमस्कार दोस्तो मैं संतोस कुमार अंस चैनल में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो ये है सामसंग को मुगाईल और इस मुबाईल में इसकी चार्जिंग पॉइंट है जो वो एकदम से जन पकड़के खराब हो चुकी है आज हम इस वीडियो में इस चार्जिंग पॉइंट को बदल कर आपको दिखाएंगे तो साथियो मेरे चैनल पर नए आये होगे तो मेरे चैनल को सस्काइब किजिए और बेल आइकन को जरूर से जरूर दबाईए तो चलिए साथियो हम करते हैं इस मोबाईल की सर्वीस सबसे पहले इसके बैक कबर को लिकालने के बाद हम इसकी बैटर को भी लिकाल लेंगे और साथ में सीन को भी लिका लेंगे उसके बाद हम देखेंगे इस मुबाइल में तीन इसक्रू लगी है इस तीनों इसक्रू को भी हम इस मुबाइल से लिका लेंगे इसक्रू लिकानने के बाद हम इस मुबाइल के बैक साइड के जो कवर लगी है इसको हम लिका लेंगे तो उसके लिए दोस्तो हमें चिम्टे की मदद लेनी पड़ीगी चिम्टे से हम इस तरह से लगा कर धीरे धीरे इसके लॉक को खोलेंगे मिल्कुल धिरे धिरे खोलेंगे खोलने के बाद हम हम इसके फेशियल को अलग कर देंगे और उसके बाद देखेंगे इस चार्जिंग कनेक्टर में जंग लग गया है हम इसी चार्जिंग कनेक्टर को बदलेंगे तो उसके लिए हमें इस एलसिडी को भी लिकालना पड़ेगा लेकिन पूरी तरह से नहीं लिकालेंगे हम जरा से लिकालेंगे उसके बाद इस तरह से लिकाल देंगे और इसी तरह इस एलसिडी को छोड़ देंगे उसके बाद हम इम्टे की मदद से हम इस तरह से अटका देंगे इसके बाद हम इस चार्जिंग करनेटर को खोलेंगे खोलने के लिए हमें ब्लॉवर का इस्तेमाल करेंगे एसंडी ब्लॉवर का और इसकी मदद से हम इस चार्जिंग करनेटर को खोलेंगे अब हम इस चार्जिंग कनेक्टर को इस मोबाइल में लगाएंगे ग्लोर के मदद से हम इस चार्जिंग कनेक्टर को इस मोबाइल में लगाएंगे ग्लोर को नीचे वाले भाग में रखेंगे और चार्जिंग कनेक्टर को उपर वाले भाग से लगाएंगे तो साथियो जब हम चार्जिंग कनेक्टर लगा लेंगे और थोड़ी देर ठंडा होने के बाद हम इस सर्कृट को लिकाल लेंगे और उसके बाद देखेंगे कि ये चार्जिंग कनेक्टर सही लगा है या नहीं तो देख सकते साथियो ये चार्जिंग कनेक्टर सही से लग चुका है अब हम इसे मोबाइल के फेशियल में फिट करेंगे सबसे पढ़े रवड को खोलेंगे उसके बाद LCD को उसकी सही जगा में लगाएंगे उसके बाद इस फेशियल में सर्कुट को लगाएंगे तो साथियो अब हम बैटरी लगाके इस चार्जिंग कनेक्टर को चेक करेंगे यह सही लगा है या नहीं या हमारा मुबाइल चार्ज ले रहा है या नहीं आप देख सकते हैं इस मुबाइल में चार्जिंग चालू हो चुका है इसका मतलब हमारा चार्जिंग कनेक्टर जो है वो सही रूप से लग चुका है तो इसी तरह से मुबाइल में चार्जिंग कनेक्टर लगाए जाता है वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूँ से जरूँ दबाईएगा धन्यवाद दोस्तों नायत पसमय पस्फच पस्टाइब कीजिए है यादर राह में काने कीजिएगा